Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ शंकरपारे की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाली हूँ, जिससे आपके शंकरपारे जो है वो हंड्रेड परसेंट क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। शंकरपारे बनाने के लिए एक बर्तन में अभी हम डाल देते हैं एक कटोरी Maida, आधी कटोरी पिसा हुआ शक्कर। शक्कर को हमने मिक्सी में ग्राइंड करके लिया है। दो चम्मच Desi Ghee, घी को हमने मेल्ट करके लिया है। फिर आप इसमें डाल दीजिए एक चम्मच इलायची का पाउडर। इलायची का पाउडर बिल्कुल ऑप्शनल है। और फिर आप इसे अच्छी तरीके से मसल लीजिए ताकि मोयम जो है वो पूरे आटे में मिक्स हो जाए। ये देखिए बाइंडिंग तैयार हो रहा है। इसका मतलब हमने जो घी डाला है वो परफेक्ट है मोयम के लिए। फिर आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कीजिए और डो तैयार कर लीजिए। आप पूड़ी बनाते हो उसी तरीके का आपको टाइट आटा लगा के तैयार करना है। ये देखिए आटा हमने लगा लिया है। अभी इसे हम दो पार्ट में डिवाइड करके लेते हैं। इस तरीके से आपको राउंड करना है और हल्का सा प्रेस कर लीजिए और इसे आपको अच्छी तरीके से बेलना है। आपको इसमें सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है। इतना मोटा आपको रखना है। इसे आपको बॉक्स में कट करना है। ये देखिए वन वन सेंटीमीटर का हमने गैप रखा है। शंकरपारा आप दूध या तो पानी में बना सकते हैं। आप पानी के जगह दूध का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दूध डालने से क्या होता है कि शंकरपारा जो है वो ज़्यादा दिन के लिए हम स्टोर करके नहीं रख सकते हैं और पानी डालने से आप शंकरपारा जो है वो ज़्यादा दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। शंकरपारे हमने कट कर लिए हैं तो अभी हम फ्राई कर लेते हैं। सबसे पहले आप एक शंकरपारा डाल के चेक कर लीजिए। ये देखिए तेल हमारा जो है वो परफेक्ट है। आपको इतना ही गर्म तेल चाहिए। एक एक करके सारे शंकरपारा आप डाल दीजिए फ्राई होने के लिए। अगर आप ज़्यादा गर्म तेल लोगे तो आपका शंकरपारा जो है वो जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। जैसे जैसे शंकरपारा जो है वो सिकने लगेगा तो ये फूल के ऊपर आने लगेगा। आप देख सकते हैं। शंकरपारा फ्राई करने के टाइम आपको गैस का फ्लेम जो है वो स्लो मीडियम पे ही रखना है। ये देखिए शंकरपारा जो है वो अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो अभी इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
शंकरपारा बनाने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। जब आप शंकरपारा बनाने के लिए आटा लगाते हो तो आपको सॉफ्ट आटा नहीं लगाना है। अगर आप सॉफ्ट आटा लगाओगे तो जब भी आप तेल में फ्राई करोगे शंकरपारा तो तेल जो है वो ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा। और मोयम भी आपको ज़्यादा नहीं डालना है, आपको सिर्फ उतना ही मोयम डालना है जिससे कि आपका बाइंडिंग जो है वो तैयार होना चाहिए। इससे ज़्यादा आप मोयम डालोगे तो फ्राई करने के टाइम ते, तेल जो है वो ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा शंकरपारे में। शंकरपारा जो है वो बनके तैयार है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।